तो दोस्तों, जैसा मैं आपको बताया कि अभी मैं Ramgarh आया हुआ हूँ और यहाँ पे जो भी ऐतिहासिक रूप से जो महत्वपूर्ण गुफाएं हैं उसके बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। और ठीक सीता बेंगरा के बाद अब मैं आ गया हूँ जोगी मारा जगह, जो गुफा है वहाँ पे, और यहाँ पे जो एक्सपर्ट है उनके बारे में बात करूँगा, उनसे ये जानने का प्रयास करूँगा कि यहाँ पे जो लिपि लिखी गई है, यहाँ पे जो छिद्र है, रोशनदान है, उन सब का क्या महत्व है और इसका ऐतिहासिक महत्व क्या है। आ, सर नमस्कार सर, और बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं आपसे कंटिन्यू बातें कर रहा हूँ।
नमस्कार।
पहले सीता बेंगरा के बारे में, अब हम जोगीमारा गुफा में आ गए हैं।
जी।
तो यहाँ पे जो जोगीमारा नाम है सर, और इस गुफा का क्या महत्व है उसके बारे में बताइए सर।
ये गुफा जो है नाट्यशाला के पहले की बनी हुई है।
जी।
क्योंकि इस जो आवासीय परिसर होता था या आवास के लिए जो कमरे होते थे उसको सजाया जाता था। पुराने जो प्राचीन मंदिर हैं, जैसे आप राजपुताने में जाइएगा तो उसमें तरह तरह की मूर्तियाँ कलर की जाती थी, रंगी रंगी जाती थी। इसी तरीके से ये परंपरा यहाँ भी रही है प्राचीन समय में। और ये जोगीमारा गुफा में भित्ति चित्र जो बनाए गए हैं, ईसा पूर्व कम से कम छठवीं शताब्दी छठवीं शताब्दी में, और यहाँ सुतनुका नाम की देवदासी रहा करती थी। क्योंकि ये मंदिर था और वो देव को समर्पित थी, देवदासी अपने को कह, कह कबूली थी और देवदासी रह करके यहाँ जो मंदिर होता था या आवास आवास भवन होता था पहली गुफाओं में, प्राचीन गुफाओं में, वहाँ रोशनदान की भी ज़रूरत पड़ती थी। क्योंकि अंधेला रहता, कहीं अंधेला है कहीं उजाला है, तो रोशनदान अवश्य बना करता था। तो पूर्व की ओर हमेशा ये रोशनदान रहता था जहाँ से रोशनी आती थी।
जी सर, यहाँ पे जो लिपि लिखी गई है सर, उसका जो अनुवाद है और उसका जो इंटरप्रिटेशन है जो, उसके बारे में थोड़ा बताइए सर।
ये चूँकि जो नाट्यशाला का लेख है वो नाट्यशाला को दर्शाता है और नाट्यशाला में जो कार्यक्रम हुआ करते थे, सांस्कृतिक कार्यक्रम प्राचीन समय में जो हुआ करते थे, उसमें जो पात्र थे बाहर से बुलाए जाते थे और बाहर से बुलाने के लिए यहाँ प्रोग्राम आयोजन जो शुरू किए जाते थे।
जी। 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 हम्म। हम्म। हम्म।
चूँकि अब वो उसी नाट्यशाला के बगल में जोगीमारा गुफा भी है जिसमें सुतनुका नाम की देवदासी रहती थी।
हम्म। ये सुतनुका का पीरियड क्या होगा सर?
ये ये ईसा पूर्व छठवीं शताब्दी।
काल कालखंड अगर मैं पूछूं तो। ओके सर, हाँ प्लीज़ कंटिन्यू।
और उसमें बाद में जो पात्र यहाँ आते थे बाहर से बुलवाए जाते थे और उस पात्र के द्वारा कार्यक्रम जो आयोजित होते थे वो पात्र कुछ दिन तक यहाँ ठहरते थे। ये प्रोग्राम आषाढ़ के प्रथम दिवस के दिन ही हमेशा होता था प्रतिवर्ष शुरू में।
अच्छा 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 अच्छा। जी।
और जो सुतनुका नाम की देवदासी थी, जो यहाँ पात्र प्रोग्राम के लिए या आयोजन के लिए बनारस से बुलाए जाते थे, देवदीन नाम के पात्र को, वो सुतनुका के प्रति आकर्षित हो गया था।
हम्म। जी। अच्छा।
तो सुतनुका ने साफ उनको मना कर दिया कि नहीं, मैं देवदासी हूँ और मुझे किसी अन्य चीज़ों से मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं भगवान का स्मरण करती हूँ और ये मेरा मंदिर है, मैं यहाँ निवास करती हूँ।
हम्म। जी जी जी। तो जी।
उसी की यादगार में बाद में, उसी की यादगार में बाद में मौर्य काल में यहाँ उल्लेख माघी में मग, मगधी भाषा में यानी ब्राह्मी लिपि में वो लेख को लिखा गया है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ऊपर का लाइन जो है, ये चार लाइन हैं, चार लाइन में ऊपर लिखा हुआ सुतनुक, फिर लिखा हुआ सुतनुक नम, फिर लिखा है सुतनुक नम देवदासिक्य, फिर वही लाइन को दोहराया है, माने मैं देवदासी हूँ करके उन्हें दर्शा दिया था।
हम्म। जी जी। जी सर, वो तो सुतनिका जी की बात रही है ना कि अब ऐसा छठी शताब्दी में ऐसा अवशेष मिलता है।
जी।
आप लोग के नॉलेज में कब आया है और कितने सालों से यहाँ पे अ, मतलब इसके बेटरमेंट के लिए व्यवस्था हो रही है, कार्य हो रहा है, सर उसके बारे में बताइए।
ये घनघोर जंगलों से घिरा हुआ और उस समय आवागमन के कोई साधन नहीं थे, नदियों में पुल नहीं थे, तो यहाँ तक कोई पहुँच नहीं पाता था।
हम्म। हम्म।
कुछ लोग बाहरी विद्वान यहाँ आ करके और अपना शोध किए हैं।
हम्म।
उसके बाद में हमारे ambikapur के इतिहासकार, जो प्रथम इतिहासकार थे, श्री समर बहादुर सिंह जूदेव, आज वो नहीं हैं, उन्होंने उस चीज़ को सन सत्तावन में अपनी surguja का एक अध्ययन नामक पुस्तक में दर्शाया है
हम्म। जी। हम्म। राइट सर, राइट।
सारी चीज़ों को।
जी, तो सर जैसे ये जो ऊपर जो कुछ डिज़ाइन बने हैं, भित्ति चित्र बने हैं, इसका क्या अनुवाद है, क्या महत्व है, ये पीछे भी हैं, थोड़ा बताइए सर।
हाँ हाँ, ये प्राचीन मन, प्राचीन मंदिरों मंदिरों में ये स्वरूप को प्रदर्शित करने के लिए जो भाव को हम मुंह से व्यक्त नहीं कर सकते, उस भाव को ये चित्रों द्वारा दर्शाया करते थे।
जी। हम्म। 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 हम थोड़ा सा आगे आ जाते हैं सर, और आप थोड़ा सा हाथों से इशारा करते हुए भी इसका अनुवाद आप बताइए।
जी जी।
ये जो ऊपर है सर, ये वाला सर।
इसमें तरह तरह के चित्र बनाए गए हैं।
जी।
जैसे ये बना हुआ है आपका मगर ब्याल बना हुआ है, वो क्लियर दिख रहा है, ये मुंह है, पूंछ है।
जी।
ये पेड़ के नीचे गांव के लोग कि अपना त्यौहार मना रहे हैं।
जी। जी। जी।
इस तरीके से ये लाइन ऐसे बनाया है दो तीन खंड में, फिर बीच में वो आ गए हैं तो दो पैनल हैं, एक ये है, इसमें भी भगवान को दर्शाया गया है, उन उसमें अपने भाव को प्रदर्शित किया है उन्होंने ईश्वर के प्रति, भगवान राम के प्रति।
जी। जी। हम्म।
इसमें भी वही स्थिति है, लेकिन इसकी सौंदर्यता को बढ़ाने के लिए उन्होंने इसमें कुछ चित्रकारी भी कर दी है।
ये कब के हैं सर? इसका एविडेंस
ये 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 ईसा पूर्व छठवीं शताब्दी के, ये पहले के हैं, ये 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 सब एक ही समय के हैं।
उसी समय ये पेंटिंग हुई थी। और इधर सर ये जो राइट साइड पे एक ही समय के वही सब बातें हुई थी।
जी जी जी। अब इसका क्षरण हो चुका है।
जी। तो सर वर्तमान समय में जो पुरातत्व विभाग है या chhattisgarh सरकार है या जो भी मैनेजमेंट है, सांस्कृतिक विभाग हो, किस तरह से इसका देखरेख कर रहा है और किस तरह से इसको संरक्षित करने की आवश्यकता है ताकि जो भी छात्र हैं या फिर जो आने वाली जो जनरेशन है उनको इसके बारे में अच्छी और बेहतर जानकारी मिल सके सर।
जी। जी। इसमें क्या है कि पहले ना जानकारी होने के कारण लोग आते थे तो इस पे हाथ लगाया करते थे, हाथ से इसका क्षरण होता था क्योंकि ये बालू वाला पत्थर है।
जी। अच्छा। हम्म।
बाद में शासन को जब वो ये चीज़ अवगत हुआ तो शासन ने जब अपने हाथ में ले लिया तो इसकी उन्होंने सुरक्षा व्यवस्था कर दी है।
हम्म। हम्म। जी।
अब सुरक्षा व्यवस्था ये है कि प्रतिवर्ष रायपुर से रसायनज्ञ संचालनालय से आते हैं और इसका रासायनिक लेपन करते हैं, जिससे ये सुरक्षित रहता है।
जी। हम्म। हम्म। तो सर आखिरी सवाल मेरा ये है कि इन सबों को लेके आप कभी भी कहीं सेमिनार में जाते हैं तो किस तरह के सवाल होते हैं, किस तरह से आप उनके क्वेश्चनों का जवाब देते हैं, उसके बारे में बताइए।
उसमें क्या है कि लोग तो पहुंच नहीं पाते, कुछ लोग यहाँ तक बाहर के लोग, कुछ लोग आते हैं तो उनको कोई जानकारी नहीं मिल पाती, बताने वाले कोई नहीं मिल पाते समय पर।
जी। जी।
तो वो जब जान ये सुनते हैं कि नहीं surguja ambikapur से आए हुए हैं कोई व्यक्ति, तो फिर वो उनके अंदर ये जिज्ञासा होती है कि भाई ramgarh के बारे में हम कुछ जानकारी हासिल करें।
आ, इसके बाद सर हम जाएंगे लक्ष्मण गुफा में, तो उसका जो महत्व है, उसकी जो जानकारी है, वो सब हम आपसे प्राप्त करेंगे सर।
जी। जी।
और मैं बताऊं दर्शकों, या यहाँ पे जो अगला जो मेरा यात्रा होगा, मैं लक्ष्मण गुफा में जाऊंगा और उस जगह को लक्ष्मण गुफा क्यों कहते हैं ये बहुत जानना ज़रूरी है। और मैं शुक्ला सर से निरंतर बात कर रहा हूँ कंटिन्यू, और वहाँ पे जाकर भी मैं चर्चा करूँगा। तो इसी तरह के खबरों के लिए आप हमसे जुड़े रहें, बने रहें। कैमरामैन एपी के साथ मैं दीपक पांडे, और आज मैं आपको लेके आया हूँ ramgarh की पहाड़ियों में। प्लीज़ कंटिन्यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।